काम्ठी में अंतिम संसकार के दोरान एक अजीव वाक्या सामने आया था जिसमें चिता को आग दिते समय तीन लोग चुलस गए थे अब उनमें से दो लोगों की मौत होने की खबर सामने आ रही है स्थानिया नई काम्ठी थानांतर गत रानी ताला मुक्षधाम में काम्ठी निवासे सिध्धार थूमने की आकस्मिक मौत के कारण अंतिम संसकार के दोरान आग लगाते हुए अचानक आग लगने से तीन लोग गंभेर रूप से घायल हो गए सुधिर डोंग्रे आयू 45 वर्ष दिलीब गजबिये वृद्ध 60 साल और सुधाकर खोबरागडे उम्र 50 साल खलाशी लाइन नाकसे नगर काम्ठी के तीनों निवासे बुरी तरह जुलस गए और गंभेर रूप से घायल हो गए सुधिर डोंग्रे और दिलीब गजबियों को इलाज के लिए कामठी के सरकारी अस्पताल में स्थाना नतरीत कर दिया गया सुधिर डोंग्रे जो थे नाकपूर मेडिकल अस्पताल में इलाज के लिए कल रात दर्दनाक मौत हो गई जबकि एक अन्य घायल दिलीब्द गजबे की आज तड़के मौत हो गई अंतिम संसकार के जुलुस के दोरान आग लग गई ऐसा पहली बार हो रहा है कि घटना में शामिल शोक संतप नागरी को तक पहुच रहा है और हर तरफ दुख फ्यक किया जा रहा है अधे ग्लास मदे तेल घेतला अनमारला तामी एकड़ी दूर होतो तथे आचाली मला है हाता ले थोड़ा चा आनी है ये ये ते आनी है काना ले थोड़ा लागल ते अनना ये ते कप्ड़े वागर जड़ले ते एंचा ये जासता आयत ते अनलक्षा तचने आले का सकाई जाले महूं